हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम आंवले का मुरब्बा बनाएँगे। आंवले में आयरन और विटामिन सी बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी हैं। आंवले का मुरब्बा गर्मियों के दिनों में एक आंवला रोज़ खा लिया जाए तो सारे दिन की गर्मी को सहन करने की ताकत देता है। तो चलिए आंवले का मुरब्बा बनाना शुरू करते हैं। मुरब्बा बनाने के लिए हमने दो किलो आंवले लिए। आंवले थोड़े बड़े आकार के और हल्के से पके। आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा ब्राउन कलर आ गया है। आंवला बिल्कुल ग्रीन नहीं है। ऐसे आंवलों का कसैलापन थोड़ा कम हो जाता है। इनका मुरब्बा ज़्यादा अच्छा लगता है। पका हुआ आंवला दिसंबर के महीने में आना शुरू हो जाता है, जो बाज़ार में हम पका आंवला देखकर छाँट कर बड़े साइज़ का आंवला ले आएँ। इसे दो से तीन बार धोकर पानी में डालकर रख दिया था और एक दिन तक पानी में डूबे रहने दिया और पानी से निकाल कर पूरा पानी सूखने तक सुखा लिया है। और हम इन्हें पिक करेंगे, एक फॉग लेंगे और आंवला उठाएँगे और इस तरह से अंदर तक, गुठली तक दबाते हुए वापस निकाल लेंगे और इस तरह से पिक करते जाएँगे और निकालते जाएँगे। पास पास पिक करते रहेंगे, इस तरह से करते जाएँगे। ये काम बड़ी सावधानी से करना है, हाथ में लगनी नहीं चाहिए क्योंकि ज़रा भी फॉक फिसला हाथ में लग सकती है। थोड़ा सा ध्यान रखते हुए आंवले को पिक करना है। ये आंवला हमने चारों तरफ से पिक कर लिया है। अब इसे एक भगोनी लेंगे, उसमें रखते जाएँगे। इसी तरह से पिक करके तैयार कर लेंगे। हमने सारे आंवलों को पिक करके तैयार कर लिया है। अब हम एक प्लास्टिक की बाल्टी लेंगे, उसमें तीन से चार केजी पानी भर लेंगे और इन पिक करे हुए आंवलों को इस बाल्टी में डाल लेंगे और बाल्टी में पानी इतना रखेंगे जिसमें हमारे आंवले डूब जाएं। हमने सभी आंवलों को बाल्टी में डाल दिया है। आप देख रहे हैं ये चूना है, ये पान की दुकान पर मिल जाता है। यह एक छोटी बोतल दो से तीन रुपए में मिल जाती है। इसे खोलेंगे और आंवलों में डालेंगे। इस तरह की आठ से दस छोटी बोतल चूना बाल्टी के पानी में डालेंगे। बोतल खोलेंगे और चूना निकाल देंगे। इस तरह से सारी आठ से दस बोतल इसमें चूना निकाल देंगे और ये चूना हमने निकाल दिया है और इसे हाथ से हिला देंगे, जिससे चूना आंवलों में और पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देखिए, ये चूना मिक्स हो गया है, हमारा पानी बिल्कुल वाइट हो गया है। आंवलों को सात दिन तक इस चूने के पानी में छोड़ देंगे, परंतु रोज़ आंवलों को किसी लकड़ी से या हाथ से हिला दिया करेंगे, क्योंकि चूना पानी में नीचे बैठ जाता है। आपको ऐसा लगे कि पानी थोड़ा काला हो गया है तो आप उस पानी को बिना आंवलों के ही हिलाए निकाल दें और नया पानी भर दें और आंवलों को हिला दें, जिससे नीचे का बैठा हुआ चूना पानी में मिक्स हो जाएगा। आंवले को रोज़ाना ही हिलाना है। हमने बीच में तीन दिन पानी चेंज कर दिया था और हिलाया रोज़ था। हमारे आंवलों को चूने के पानी में रखे हुए सात दिन हो गए हैं। अब हम इनको चेक करेंगे। आप देखिए, हमारे आंवले एकदम पीले हो गए हैं। इसका मतलब यह है कि इनका कसैलापन ख़त्म हो गया है और ये मुरब्बे के लिए तैयार हैं। कई बार आंवलों को इस तरह पीले होने में आठ से दस दिन भी लग सकते हैं। आप देख लें कि आंवले पीले हुए हैं या नहीं। कहीं से हरा, कहीं से पीला हो तो आप एक या दो दिन और छोड़ दें। अब इन्हें हम चूने के पानी से निकालेंगे और किसी छलनी में रख कर साफ़ पानी से एक दो बार अच्छे से धो लेंगे। इनके ऊपर चूना लगा हो तो उसको भी अच्छे से हटाकर साफ़ कर देंगे। हमने इन आंवलों को धोकर छलनी में रख लिया है। अब एक पतीला लेंगे, उसमें पानी भरेंगे और उससे गैस पर रखेंगे और पानी के उबलने तक गर्म होने देंगे। इसको ढक्कन से ढक देंगे, जिससे पानी जल्दी से उबल जाएगा। पानी में हमारे में उबाल आ गया है। अब हम इन आंवलों को पानी में डाल देंगे और ढक्कन से ढक देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इसमें दस मिनट तक आंवलों को ऐसे ही रखे रहने देंगे। हमारे आंवलों को रखे हुए दस मिनट हो गई हैं। आंवले हमारे बहुत गर्म हैं, इसलिए इसको भगोने को नीचे उतार कर रख देंगे और अब हम आंवलों को चम्मच की सहायता से छलनी में निकालेंगे। सारा पानी हटा देंगे। ये पानी बहुत ही हेल्दी है, इससे आप अपने बालों को धो सकते हो या पौधों में पानी डाल सकते हो। आंवले दो के जी हैं तो हमने चीनी ली है डेढ़ के जी। अब भगोने को गैस पर रखेंगे और इसमें पानी डालेंगे दो गिलास, इसका मतलब आधा के जी, और इसको चीनी के घुलने तक चलाते हुए पकाएंगे, नहीं तो चीनी नीचे चिपक सकती है और जल भी सकती है। चीनी हमारी घुल गई है, इसे और दस मिनट तक पकाएंगे।
चीनी को पकते हुए दस मिनट हो गई हैं। हमारी चीनी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। अब हम एक एक करके सारे आंवले चाशनी में डाल देंगे और चाशनी और आंवले को 10 से 15 मिनट तक बिना ढक्कन लगाए उबलने देंगे। आंवलों को उबलते हुए 10 से 15 मिनट हम हमारी चाशनी को चेक करेंगे कि गाढ़ी हुई है या नहीं। पतली होगी तो और उबालेंगे और गाढ़ी होगी तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमारी चाशनी गाढ़ी हो गई है, अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। भगोने को आप गैस पर भी छोड़ सकते हैं और नीचे भी उतार कर रख सकते हैं। हम इसको एक तरफ से कपड़े से और एक तरफ से संडासी से पकड़कर नीचे उतार कर रख देंगे। जब हमारे आंवले ठंडे होंगे तब हम आपको दिखाएंगे। आंवले का मुरब्बा बनकर तैयार हो गया है। आंवले के मुरब्बे को आप लोहे में, एल्यूमिनियम में और पीतल के बर्तन में नहीं बना सकते हैं, क्योंकि इसमें मुरब्बा ख़राब हो जाता है। मुरब्बा स्टील के बर्तन में ही बना सकते हैं और मुरब्बा ठंडा हो जाए तब आप इसे कांच के या प्लास्टिक की बन्नी में भर कर रख सकते हो, परंतु स्टील के डब्बे में नहीं रख सकते। आंवले का मुरब्बा बनकर तैयार हो गया है। इसे अब भी खाया जा सकता है, परंतु ठंडा होने पर ज़्यादा टेस्टी लगता है और आंवलों के अंदर तक चाशनी भर जाएगी। अगर आपको चाशनी पतली लगे तो चाशनी किसी भगोने में डालकर और पकाकर गाढ़ी कर सकते हैं और चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाए तो आंवलों पर चिपक जाए तो बर्तन में एक कप पानी डालें और उसे उबालें और जब पानी उबल जाए तब चाशनी आंवलों को छोड़ दें और चाशनी उस पानी में मिलाकर और गर्म कर लें और दोनों मिक्स हो जाए और ठंडी हो जाए जब वापस से आंवलों में मिक्स कर दें। बहुत से लोग मुरब्बे में मसाला डालते हैं जो ज़रूरी नहीं है। इस तरह से चूने में डालकर हमने जो मुरब्बा बनाया है यह बहुत ही ट्रेडिशनल तरीका है। इस तरीके से बनाया हुआ मुरब्बा कभी ख़राब नहीं होता है और खाने में भी टेस्टी लगता है। यह मुरब्बा एकदम रसगुल्ला जैसा लगता है। खाने में चूना हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होता है और यह मुरब्बा पाँच साल तक भी ख़राब नहीं होता है। मेरा यह आजमाया हुआ है। मैं इस तरीके से पिछले पैंतीस साल से मुरब्बा डाल रही हूँ। तो आप भी मेरे इस तरीके से मुरब्बा बनाइए और खाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अगर अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी ही आपके पास पहुंच जाए। धन्यवाद।